नमस्कार दोस्तों, KavitaYadav यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। संपूर्ण hindi विषय की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए Tgt-Pgt परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए आज की क्लास के अंतर्गत हम करेंगे देवनागरी लिपि व उसका विकास और साथ ही इससे संबंधित महत्वपूर्ण MCQ. पहले हम इनके महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखेंगे जो कि परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। फिर साथ ही के साथ इससे संबंधित जितने भी हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं उनको भी हम आज की क्लास में करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम मैराथन क्लास के माध्यम से अधिक से अधिक बिंदुओं का अभ्यास करते हुए, प्रश्नों का अभ्यास करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रही है, क्योंकि आप सभी को पता है निरंतर अभ्यास ही सफलता का राज है। इसी उद्देश्य के साथ हम जो है hindi विषय से संबंधी हर रोज़ मैराथन क्लास में आपके लिए परीक्षा तक लाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। तो अधिक से अधिक परीक्षा पिछली परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों का भी अभ्यास करते हुए विद सॉल्यूशन के साथ व्याख्या सहित, अर्थात जो है विद एक्सप्लेनेशन के साथ प्रश्नों को हम करते हुए आगे बढ़ ही रही है। साथ साथ हम अपने जो है उन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को भी करेंगे जो कि परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो आज की क्लास में हम देवनागरी लिपि से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु और उससे संबंधित mcqs कर लेते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट न करते हुए देख लेते हैं, आज की क्लास की शुरुआत हम करते हैं। तो देवनागरी लिपि एवं उसका विकास किस प्रकार से हुआ, कौन-कौन से उनसे संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु रहे हैं, तो देख लेते हैं। प्रत्येक भाषा में अपनी लिपि होती है, ये आप सभी को पता है। प्रत्येक भाषा की अपनी लिपि चिन्ह होते हैं। तो जैसे कि hindi की लिपि देवनागरी हुई, अंग्रेजी की लिपि रोमन हुई, ये सभी आपको पता ही है। तो इसमें उस भाषा को लिखा जाता है, जो हमारी लिपि होती है उसी में जो है उस भाषा को लिखा जाता है, उन्हीं चिन्हों का प्रयोग करके उस भाषा को लिख दिया जाता है। तो किसी भी भाषा के लिखित ध्वनि संकेतों को क्या कहते हैं, लिपि कहते हैं। किसी भी भाषा के जो लिखित हमारे ध्वनि संकेत होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, लिपि कहते हैं। एक बार परीक्षा में प्रश्न पूछ लिया गया था कि वर्णों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहते हैं। तो वर्णों के क्रमबद्ध समूह को आप सभी को पता है, वर्णमाला होती है। वर्णों का जो हमारा क्रम होता है उसको हम वर्णमाला कहते हैं। लेकिन वर्णमाला ऑप्शन में नहीं था, लिपि हमारा ऑप्शन में था। तो वर्ण वर्णों का जो क्रम होता है हमारा, जो वे हमारे वर्ण होते हैं, उन स्वर और व्यंजन, उन्हीं को हम लिपि का नाम देते हैं। उन्हीं उन चिन्हों का प्रयोग करके जो है हम किसी भी भाषा को लिखित व उसके ध्वनि संकेतों का लिखित रूप जो देते हैं उसी ही हम क्या कहते हैं, लिपि कहते हैं। तो ये I hope आपको समझ आ गया होगा। तो देख लेते हैं, hindi जिस लिपि में लिखी जाती है उसे नागरी या देवनागरी लिपि कहा जाता है। अंग्रेजी लिपि जो है, अंग्रेजी की जो लिपि का नाम है रोमन, उर्दू की लिपि है फारसी और पंजाबी की लिपि है गुरुमुखी। I hope ये सभी कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आप सभी को पता ही है। तो भारत की दो प्राचीन लिपियाँ रही है, कौन कौन सी, ब्राह्मी लिपि और खरोष्ठी लिपि। ब्राह्मी लिपि कई क्षेत्र रूप क्षेत्रीय रूपांतर थे। ब्राह्मी लिपि के कई क्षेत्रीय रूपांतरण हुए हैं, जिसमें कि एक रूपांतरण उत्तरी शाखा के रूप में जिसे नागरी कहते हैं। ये पूछ लिया जाता है नागरी जो है ब्राह्मी लिपि के किस शाखा से विकसित हुआ है, तो उत्तरी शाखा से, ये आपको ध्यान रखना है। इसी से देवनागरी लिपि का विकास हुआ। ब्राह्मी लिपि से ही देवनागरी लिपि का विकास हुआ। ब्राह्मी लिपि की किस शाखा से देवनागरी लिपि का विकास हुआ है, तो वो हुआ है उत्तरी शाखा से। ये सभी तथ्य आपको सभी बिंदु ध्यान से पढ़ते हुए समझते हुए चलना है। तो देख लेते हैं आगे। ब्राह्मी लिपि की उत्तरी शाखा नागरी का प्रयोग देव भाषा संस्कृत के लिए होने लगा, तो इस लिपि को देवनागरी लिपि कहा जाने लगा। देवनागरी लिपि का प्रयोग hindi, मराठी, नेपाली भाषाओं को लिखने में होता है। hindi के अतिरिक्त आप लोगों को पता है मराठी और नेपाली भाषाओं में भी देवनागरी लिपि लिखी जाती है। साथ ही संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश की भाषाओं की लिपि भी जो है देवनागरी लिपि रही है। उसके बाद देख लेते हैं आगे। देवनागरी लिपि का समुचित विकास आठवीं शताब्दी में हुआ है। तो अगर ये पूछ लिया जाए देवनागरी लिपि का समुचित विकास किस शताब्दी में हुआ, तो आठवीं शताब्दी में। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग गुजरात के राजा जयभट्ट के एक शिलालेख में हुआ है। यह लिपि hindi प्रदेश के अतिरिक्त महाराष्ट्र व नेपाल में प्रचलित थी। गुजरात के सर्वप्रथम प्रचलित होने से वहाँ पंडित वर्ग नागर ब्राह्मणों के नाम से इसे नागरी कहा जाता है। ये परीक्षा में कई बार प्रश्न ये पूछा गया है कि देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ मिलता है, तो गुजरात के जयभट्ट के शिलालेख में। इस बिंदु को आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं आगे। देव भाषा संस्कृत में इसका प्रयोग होने से इसके साथ देव शब्द जुड़ा है, यानी देव भाषा संस्कृत में इसका जब प्रयोग हुआ तो उसी के साथ इसी के कारण जो है इसमें देव शब्द जुड़ गया था। और देवताओं की उपासना के लिए जो संकेत बनाए थे उन्हें देवनगर कहते थे। संकेत लिपि के समान वही से जो है देवनागरी कहा जाने लगा। तो अलग-अलग विद्वानों के अनुसार देवनागरी लिपि का जो नाम है किस प्रकार से पड़ा, तो वे अलग-अलग विद्वानों के अनुसार अलग-अलग यहाँ पर मत दिए गए हैं। तो संस्कृत आचार्यों ने, संस्कृत विद्वानों ने माना है कि ये देव भाषा संस्कृत के प्रयोग से ही जो है देव नाम जब इसके साथ जुड़ गया था, देवताओं की उपासना के संकेत जिससे बनाए गए थे उन्हें ही क्या कहा गया, देवनागरी कहा गया। ये आपको ध्यान रखना है। कुछ लोगों का मत है कि गुजरात के नागर ब्राह्मणों की लिपि थी, गुजरात के जो है नागर ब्राह्मणों की जो लिपि थी उसके अक्षर तांत्रिक चिन्ह देवनगर के रूप में चौकोर थे, इसलिए इसे देवनागरी कहने लगे। तो कुछ विद्वानों के अनुसार जो गुजरात के नागर ब्राह्मणों की लिपि होने के कारण ही इसका नाम देवनागरी पड़ गया, तो ये कहा जाता है, किंतु यह मत अधिक पुष्ट नहीं हुआ। और अन्य महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं देवनागरी लिपि से संबंधित, जो कि सर्वप्रथम महादेव गोविंद रानाडे ने देवनागरी लिपि सुधार समिति का गठन किया। कई बार पूछा जाता है कि देवनागरी लिपि सुधार समिति का गठन निम्नलिखित में से किस विद्वान ने किया। उसके बाद महाराष्ट्र साहित्य परिषद पुणे में लिपि योजना बनाई गई। तो महाराष्ट्र साहित्य परिषद पुणे में जो है लिपि लिपि सुधार योजना बनाई गई। ये पूछा जा सकता है लिपि सुधार योजना कहाँ बनाई गई, तो महाराष्ट्र साहित्य पुणे में, महाराष्ट्र साहित्य परिषद पुणे में। तो बढ़ते हैं आगे, अगला हम बिंदु देख लेते हैं। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में लोकमान्य तिलक ने अपने पत्र केसरी में लिपि सुधार की चर्चा की है। किन्होंने की लिपि सुधार की चर्चा? लोकमान्य तिलक ने। और किस पत्र में? अपने पत्र केसरी में। केसरी नाम से उन्होंने पत्र निकाला था लोकमान्य तिलक ने, उसी में उन्होंने लिपि सुधार की चर्चा जो है बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में की। काका काले कालेकर ने ए की बारह खड़ी का सुझाव दिया। कई बार पूछा जाता है परीक्षा में, निम्नलिखित में से ए की बारह खड़ी का सुझाव किसने दिया, तो ये दिया है काका कालेकर ने। काका कालेकर ने ए की बारह खड़ी का सुझाव दिया, जैसे कि सुझाव दिया तथा स्वर ध्वनियों की संख्या को कम कर दिया। जैसे कि उदाहरण के रूप में हम देखते हैं ए आ, जो ए के ऊपर ही ई की ये वाली ई नहीं लगा का नहीं मानी उन्होंने, ए के ऊपर ही ई की छोटी ई की मात्राएं लगा दी। फिर उसके बाद जो है इस प्रकार से ये थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हमारा, तो इस प्रकार से उन्होंने ए ई फिर ए पे ही इस प्रकार से बड़ी ई की मात्रा मात्रा लगा दी। तो इस प्रकार से मात्राओं को लगा करके उन्होंने जो है लिपि का, ध्वनि लिपि का विकास किया है। उसके बाद स्वरों का विकास किया। उसके बाद देख लेते हैं आगे अगला जो हमारा तथ्य है, डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने पंचमाक्षर के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग करने का सुझाव दिया। जैसे कि hindi, यानी कि कई बार पूछ लिया जाता है श्याम सुंदर दास जी ने, मतलब निम्नलिखित में से किस विद्वान ने पंचमाक्षर के स्थान पर अनुस्वार लगाने का प्रयोग किया है। तो जिस प्रकार से hindi, hindi जो हमारा पंचमाक्षर जो न की बिंदु है, तो यो आधा न है जो ये यहाँ पर बिंदु के रूप में इन्होंने लगाने का सुझाव दिया। जैसे हमारा कंठ अण जो है पंचमाक्षर है, तो इसके अण को न लगा करके इसके स्थान पर कंठ में जो है बिंदु लगाने पर सुझाव दिया। इसी प्रकार और अन्य आप देख सकते हो ऑप्शन, तो कंबल, जैसे कंबल में जो है मैं पंचमाक्षर मैं को न लगा के जो है आधा मैं ना लगा करके बिंदु को लगाना उचित बताया। इसी प्रकार गंगा के अंतर्गत भी इस प्रकार से पंचमाक्षर के स्थान पर अनुस्वार लगाने का प्रयोग किया श्याम सुंदर दास ने। काका काला कर कालेकर ने ए की बारह खड़ी का सुझाव दिया है। उसके बाद देख लेते हैं श्रीनिवास दास जी का सुझाव। श्रीनिवास दास जी ने महाप्राण ध्वनियों के स्थान पर अल्पप्राण ध्वनियाँ शामिल की, इसके नीचे कोई चिन्ह लगाकर प्रयोग किया जा जाए, यानी कि महाप्राण ध्वनियों के स्थान पर अल्पप्राण ध्वनियों को ही शामिल उन्होंने उचित बताया कि अल्पप्राण ध्वनियाँ ही हमें लगानी चाहिए और साथ ही अगर अगर उस ध्वनि को हम महाप्राण बना बनाए तो उसके नीचे कोई हम चिन्ह लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे। हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग पाँच अक्टूबर 1941 ने लिपि सुधार हेतु एक बैठक की की जिसमें कि मात्राओं के उच्चारण क्रम में लगाने तथा छोटी ई की मात्रा को व्यंजन के आगे लगाने का सुझाव दिया है। तो छोटी ई की मात्रा को जो है व्यंजन के आगे लगाने का सुझाव दिया है। किसमें? हिंदी साहित्य सम्मेलन पाँच अक्टूबर 1941 में जो लिपि सुधार हुआ उस बैठक के अंतर्गत ही उच्चारण क्रम में लगाने तथा छोट छोट छोटी ई की मात्रा को व्यंजन के आगे लगाने का सुझाव दिया। जैसे कि तथा प के नीचे जो र लगता है प्र को र और श को श र में लिखने का सुझाव दिया। जैसे कि ये प के नीचे र है तो इस प्रकार से लिखने का उन्होंने सुझाव दिया। जैसे श्रय है, श्रय को श आधा श और र, प को प आधा प और र, इस प्रकार से लिखने का उन्हें उन्होंने सुझाव दिया है। इस पर बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, महत्वपूर्ण बिंदु अगला देख लेते हैं। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गठित समिति की अध्यक्षता नरेंद्र देव ने की। ये कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है, जिसमें निम्न निम्न सुझाव पेश किए गए कि ए की बारह खड़ी ब्रह्मांक है, यानी कि जो काका कालेकर ने ए की बारह खड़ी का सुझाव दिया था, ए के ऊपर ही मात्रा लगाने को लगाने से जो है उनकी बारह खड़ी का विकास किया। तो इस प्रकार से इन्होंने ये गलत बताया कि ये बिल्कुल भ्रम पैदा कर देती है, जो है अच्छे से उच्चारित भी नहीं की जाती। तो इस प्रकार से उन्हें थोड़ा दाहिनी ओर लिखा जाए, परंतु उन्हें थोड़ा दाहिनी ओर लिखा जाए। उन्होंने कहा कि ए की बारह खड़ी तो ब्रह्मा मात्रा यथास्थान रहे, उनकी मात्राएं तो रहे लेकिन उन्हें थोड़ा सा हटाकर लिखा जाए, दा, दाहिनी ओर लिखा जाए। तो अनुस्वार व पंचमाक्षर के स्थान पर बिंदी से काम चलाया जाए। जो उन्होंने दिया था पंचमाक्षर का श्याम क्या था विद्वान का नाम, श्याम सुन श्याम सुंदर दास जी ने पंचमाक्षर का जो सुझाव दिया था, उन्होंने यह जो है उस उन्नीस सौ सैंतालीस उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जो गठित समिति रही उसमें इसको जो है उचित ठहराया कि अंत पंचमाक्षर जो अनुस्वार व पंचमाक्षर के स्थान पर जो हम लिखते थे, जैसे कि कंठ इस प्रकार से लिखा जाता था, तो इस प्रकार से बिंदु लगाकर ही काम चला जाए, ये बात बिल्कुल उन्होंने सही मानी है। उन्नीस सौ सैंतालीस की जो बैठक हुई थी उत्तर प्रदेश सरकार जो द्वारा। तो उसके बाद देख लेते हैं दो तरीकों से लिखे जाने वाले अक्षर निम्नलिखित में से अक्षरों को स्वीकार किया जाए। तो ए, जय, ग, बैल, ये दूसरे तरह से भी लिखे जाते थे भाई, ये यहाँ पर टाइपिंग कीवर्ड से भी दूसरी तरह के अक्षर लिखे नहीं जा रहे। जैसे कि ल एक तो इस प्रकार से लिखा जाता है हमारा, और एक इस प्रकार से भी जो लिखा जाता था, तो उसे भी जो है उचित ठहराया था, उचित बताया था कि दो दूसरी प्रकार से भी जो लिखे जाने वाले जो देवनागरी के अक्षर है उसे भी, उन्हें भी उचित बताया जाए। तो जिस प्रकार से ये लय दिखाई दे रहा होगा आपको, एक तो हमारा जो इस प्रकार से लिखा जाता है और एक इस प्रकार से लिखा जाता है कि दोनों के दोनों जो ये वर्ण हैं ये उचित हैं, ये बताया। उसके बाद देख लेते हैं संयुक्त वर्ण जैसे अक्षय, त्रय, ज्ञ और श्रय को वर्णमाला में स्थान दिया जाए। तो संयुक्त वर्णों को भी वर्णमाला में स्थान दिया जाए, ये सुझाव भी जो है उन्नीस सौ सैंतालीस के अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा बैठक में किया गया। उसके बाद उपयुक्त सुझावों में कुछ परिवर्तन कर स्वीकार कर लिया गया। कुछ परिवर्तन तो इनके अंतर्गत किया गया, लेकिन कुछ सुझाव ऐसे रहे जिन्हें इन्हें स्वीकार कर लिया गया, जैसे कि पंचमाक्षर वाला और जो है काका के लेकर ये जो इस सुझाव को स्वीकार नहीं किया गया। कुछ ऐसे सुझाव रहे जिन्हें जैसे संयुक्त वर्णों को वर्णमाला में स्थान दे दिया गया। तो इस प्रकार कुछ बिंदु ऐसे रहे जो उन्हें इन सुझावों को परिवर्तन, थोड़ा बहुत परिवर्तन करके जो है स्वीकार कर लिया गया। देवनागरी लिपि में अंग्रेजी की आ ध्वनि को अंगीकरण कर दिया गया तथा फारसी की क, ख और ग, ज, फ आदि ध्वनियाँ भी आ गई। यानी कि अंग्रेजी के अंतर्गत जो ध्वनि है हमारी आ, जैसे कि हम हिंदी में डॉक्टर लिखते हैं तो इस प्रकार की ध्वनि लगा देते हैं डॉक्टर, तो आ की जो ये ध्वनि है, इस प्रकार की जो ध्वनि है ये भी हिंदी देवनागरी लिपि में स्वीकार कर ली गई, अंगीकृत कर ली गई। साथ ही जो फारसी लिपि की जो कुछ ध्वनियाँ हैं, जैसे कि क के नीचे ये नुक्ता लगा हुआ है, ख, ग और जफ है, इन ध्वनियों को भी देवनागरी लिपि में शामिल कर दिया गया। उसके बाद देख लेते हैं देवनागरी लिपि और संशोधन के जो प्रयास समय समय पर किए गए उन्हें ही देवनागरी लिपि का विकास कहते हैं। तो देवनागरी लिपि का विकास इसी को कहा जाता है कि देवनागरी लिपि के अंतर्गत जो सुधार हुए, जो संशोधन हुए, उन्हीं को जो है ठीक समय समय पर ठीक कर कर के जो है उन्हीं को संशोधित करके देवनागरी लिपि चिन्हों में प्रयोग कर दिया गया। इन्हीं को हम क्या कहते हैं, देवनागरी लिपि विकास कहा जाता है। तो इस प्रकार से हमने देवनागरी लिपि के विकास से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को देख लिया। साथ ही देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता को देखते हुए उससे संबंधित कुछ MCQs भी हम कर लेते हैं, ताकि आपके सभी बिंदु जो है क्लियर होते चले जाए और परीक्षा में देवनागरी लिपि से संबंधित कोई भी प्रश्न आपसे के सामने हो तो आप आसानी से उसका सही आंसर दे सको। तो देख लेते हैं देवनागरी लिपि से संबंधित उनकी वैज्ञानिकता। देख लेते हैं देवनागरी लिपि रोमन लिपि व फारसी लिपि की तुलना में अधिक वैज्ञानिक है। ये आप सभी को पता है। जो देवनागरी लिपि हमारी हिंदी की, वो रोमन लिपि यानी अंग्रेजी की जो रो, रोमन लिपि है और फारसी लिपि है, इनकी तुलना में अधिक वैज्ञानिक है। इस लिपि में गुण अधिक है, दोष न्यूनतम है, यानी गुण हमारी लिपि में अधिक पाए जाते हैं और दोष जो है बहुत ही, दोष तो होते ही है हर एक चीज़ में, थोड़ा बहुत तो जो कमियां होती ही है, लेकिन जो है बहुत ही कम है, न्यूनतम है। तो इसकी जो वैज्ञानिकता है, वैज्ञानिकता के प्रमुख बिंदु हम देख लेते हैं। वर्ण विभाजन में वैज्ञानिकता नंबर एक देख लेते हैं। नंबर पहला पॉइंट हमारा वर्ण विभाजन में वैज्ञानिकता। तो हिंदी में हिंदी की देवनागरी लिपि में कुल बावन वर्ण है, ये आप सभी को पता है। यह वर्णमाला इस प्रकार से है। ये आप जो है स्वरों की संख्या देख सकते हो ग्यारह, फिर दो हमारे अनुस्वार, एक हमारा अनुस्वार और एक हमारा विसर्ग है। इसके बाद जो है इसके अंतर्गत फिर हमारे आ जाते हैं व्यंजन। व्यंजन के अंतर्गत कंठ वर्ग, तालव्य वर्ग, मधुर माधुर्य वर्ग, दंत वर्ग, ओष्ठ वर्ग और अंतस्थ व्यंजन य र ल व, ये हमारे चार अंतस्थ व्यंजन है और ऊष्म व्यंजन हमारे चार हैं। कुल संख्या इनकी थर्टी नाइन है। फिर उसके बाद संयुक्त व्यंजन जो हमारे हैं वे चार है, अक्षर श्रय। फिर दो द्विगुण व्यंजन हमारे हैं। उसके बाद जो है इनकी कुल संख्या हमारी कितनी मानी जाती है, बावन। ये हमारी है देवनागरी लिपि के विभाजन की वैज्ञानिकता। उसके बाद देख लेते हैं आगे व्यंजन ध्वनियों के उच्चारण में स्वरों की सहायता ली जाती है। व्यंजन वह ध्वनि है जिसके उच्चारण के भीतर आने वाली वायु मुख विवर में कहीं न कहीं किसी न किसी रूप से बाधित होती है। यानी कि जो हमारे व्यंजन होते हैं उसमें हम जो है स्वरों की सहायता से ही उन्हें बोल पाते हैं। अगर उनके अंतर्गत हम स्वर नहीं शामिल करेंगे तो उन व्यंजनों को हमारा उच्चारण करने में कठिनाई होगी, तो उच्चारण नहीं कर सकते। जैसे क है तो क को हम अगर हलंत लगा देंगे तो ये हमारा केवल व्यंजन व्यंजन है। और साथ ही हम जो है इसमें स्वर ए स्वर मिला देंगे तो ये हो जाएगा हमारा क। तो इस प्रकार से स्वरों की सहायता से ही हम व्यंजनों को उच्चारित करते हैं। तो इस प्रकार बढ़ते हैं आगे। ये हमने देख ही ली वर्णों की वैज्ञानिकता किस प्रकार से है, किस प्रकार से कौन कौन से वर्ण कौन जिस तरह किन वर्णों को व्यंजनों वर्णों को जो है सो कितने भागों में बांटा गया, स्वर और व्यंजन कौन कौन हमारे स्वर रहे, कौन कौन व्यंजन रहे, व्यंजन के अंतर्गत कौन कौन से वर्ग आए और व्यंजनों को कितने भागों में विभाजित किया गया। तो ये सभी बिंदु हमने वर्णों की वैज्ञानिकता के अंतर्गत देख ही लिए हैं। उसके बाद दूसरा वर्ण विभाजन की वैज्ञानिकता में हमने देख ही लिया है। साथ ही दूसरा पॉइंट है हमारा देवनागरी लिपि। तो ध्वन्यात्मक लिपि न होकर अक्षरात्मक लिपि है। जो हमारी देवनागरी लिपि है वो ध्वन्यात्मक लिपि न होकर किस प्रकार की है, अक्षरात्मक व वर्णात्मक लिपि है। फिर है हमारी समग्रता। देवनागरी लिपि के अंतर्गत समग्र ध्वनियों को अंकित करने की क्षमता भी होती है और देवनागरी लिपि में ण एवं न दोनों के लिए एक ही वर्ण यानी कि एन, जबकि देवनागरी लिपि के लिए अलग-अलग वर्ण चिन्ह होते हैं। जैसे कि जैसे कि हमारी जो देवनागरी लिपि है इसमें अण और न ये दोनों ध्वनियाँ अलग-अलग होती है। शब्दों में हम अलग-अलग इन ध्वनियों का प्रयोग करते हैं और उच्चारण करते हैं। लेकिन वर्ण अंग्रेजी वर्णमाला के अंतर्गत, अंग्रेजी लिपि के अंतर्गत यानी रोमन जो अंग्रेजी लिपि है हमारी रोमन, तो उन उसमें जो है इन दोनों ध्वनियों का प्रयोग जो है न से ही जो है उच्चारित किया जाता है, एन से का ही प्रयोग किया जाता है। ये देवनागरी लिपि के अंतर्गत जो समग्रता बनी हुई है, अलग-अलग ध्वनियों के वर्णों को अलग-अलग जो है उच्चारित करने के लिए अलग-अलग चिन्ह प्रयोग करना, ये समग्रता समाई हुई है देवनागरी लिपि के अंतर्गत और अन्य लिपियों में ये विशेषता देखने को नहीं मिलती। तो देख लेते हैं आगे। अगला हमारा प्रश्न पॉइंट नंबर चार हमें देखना है देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता के अंतर्गत उच्चारण में लेखन की एकरूपता। जो हम उच्चारित करते हैं उसे ही हम जो है शब्दों के उसे ही हम जो है चिन्हों के माध्यम से लिखते भी हैं। ये देवनागरी लिपि की एक मुख्य विशेषता है। जहाँ जहाँ जो लिखा जाता है वही बोला जाता है। जो हम उच्चारित करते हैं, जो हम ध्वनि का उच्चारण के रूप में प्रयोग करते हैं, उन्हीं ध्वनियों को हम जो है लिखते भी हैं। लिखने और उच्चारण में जो है दोनों में एक रूपता पाई जाती है।
जैसे कि आप उदाहरण के माध्यम से जब समझोगे तो देवनागरी लिपि में जो अनुच्चारित जैसे साइलेंट अक्षर नहीं होते, जो कि हमें देव रोमन लिपि में साइलेंट जो वर्ण देखने को मिलते हैं। जैसे कि ये है हमारा जो रोमन लिपि में लिखा हुआ है नाइफ। उच्चारित में, उच्चारण में तो हम नाइफ बोलेंगे, लेकिन लिखेंगे हम के एन आई, तो के हमारा जो होगा वो साइलेंट हो जाएगा, तो ये होगा हमारा नाइफ। फिर जिस तरह से हम ये रोमन लिपि में ये वर्ड हम पढ़ेंगे, ये शब्द हम पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे साइकोलॉजी, लेकिन ये साइकोलॉजी है तो साइकोलॉजी, लेकिन इसमें जो है पी जो होगा वो हमारा साइलेंट होगा। इस प्रकार से नॉलेज, नॉलेज में जो हमारा के साइलेंट हो जाएगा। तो इस प्रकार से देवनागरी लिपि में ये देखने को नहीं मिलता। जो हम बोलेंगे वही हम जो है, जो हम उच्चारित करेंगे वो उन्हीं का, उन्हीं चिन्हों का हम प्रयोग भी करते हैं, लिखते भी वही है, जो लिखा होता है वही हम बोलने में पढ़ने में प्रयोग करते हैं। तो बढ़ते हैं आगे, स्पष्टता। आगे हमारी देवनागरी लिपि की एक मुख्य वैज्ञानिक वैज्ञानिक विशेषता ये भी मानी जाती है कि ये बिल्कुल स्पष्ट लिपि है। तो देव जो वैज्ञानिक लिपि वही मानी जाती है। दो वर्णों के पारस्परिक समय साम्य के कारण जो है अस्पष्टता न हो। रोमन लिपि में कुछ चिन्हों की आकृति इतनी मिलती जुलती है कि हाथ से लिखने पर उनके अस्पष्टता आ जाती है। यानी कहने का मतलब है जब हम कोई भी अक्षर लिखते हैं या शब्द लिखते हैं तो देवनागरी लिपि में हमें स्पष्ट उन्हें पढ़ा भी जाता है, उनमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होता। लेकिन जब रोम इंग्लिश के जो वर्ड होते हैं हमारे रोमन लिपि के, उनके जो जैसे कि सी सी इस प्रकार से लिखा जाए, अगर जल्दबाजी में हम लिख देते हैं कई बार इस प्रकार हम बना देते हैं तो ये हमारा ई हो जाता है, तो इसमें अस्पष्टता आ जाती है। इसी प्रकार देवनागरी लिपि के अंतर्गत कोई भी ऐसे अक्षर नहीं है जो हम जिन्हें हम जल्दबाजी में लिख दें तो वे किसी और अन्य ध्वनि का जो है हमें रूप में दिखाई दे। तो जिस प्रकार से एम को हम जल्दबाजी में लिखेंगे तो इस प्रकार से कई बार लिख देते हैं तो एन हो जाएगा। फिर आई जैसे ये है, इसी प्रकार से एल भी बनता है। ओ है, ओ को जब हम जल्दबाजी में इस प्रकार लिख देंगे तो अगर नीचे आ जाएगा तो वो हमारा क्या बन जाएगा। तो इस प्रकार से हमें अस्पष्टता देखने को रोमन लिपि में मिलती है। देवनागरी लिपि हमारी बिल्कुल स्पष्टता से एक एक शब्द जो एक एक वर्ण जो है अलग अलग लिखा जाता है। अगर हम कै लिखते हैं तो कि, कितना ही जल्दबाजी में लिखेंगे तो वो कै ही दिखाई देगा, ख को लिखेंगे तो ख ही दिखाई देगा। तो ये ये इसी प्रकार ध्वनियों का जो है अलग अलग जो ध्वनि चिन्हों का प्रयोग किया गया है, एक जैसे ध्वनि चिन्हों का प्रयोग नहीं किया गया देवनागरी लिपि के अंतर्गत। उसके बाद देख लेते हैं कम खर्चीली। देवनागरी लिपि हमारी जो है कम खर्चीली है, यानी कि जो हमारी ये मात्राएं आती हैं तो ये इन पे सटाकर जब हम लिख देते हैं तो जैसे थोता थोता इसमें लिखेंगे। अगर अंग्रेजी में अलग अलग शब्दों को लिखेंगे तो जो हमारा स्थान अधिक घेरता है, तो स्थान अधिक घेरने के कारण तो कागज़ की का उपयोग भी अधिक होगा, कागज़ का उपयोग अधिक होगा तो जो वो खर्चीली अधिक होगी। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो हमारी देवनागरी लिपि होगी वो हमारी कम खर्चीली होती है रोमन लिपि की अपेक्षा। जिस प्रकार से इतने से स्थान पर जो चंद्रिका शब्द लिखा हुआ है तो रोमन लिपि में हमें इतना स्थान जो है प्रयोग करना पड़ेगा, लेकिन स्कूल इस प्रकार से लिखा जाएगा तो रोमन लिपि जो है अधिक स्थान घेरती है। तो इस प्रकार से इसकी तुलना में हम कह सकते हैं कि हमारी देवनागरी लिपि कम खर्चीली है। इसके बाद देख लेते हैं आगे, अगला हमारा पॉइंट है पर पॉइंट नंबर सात, सरल व कलात्मक व सुंदर। हमारी जो देवनागरी लिपि है वो उनमें सरल शब्दों, सरल वर्णों का प्रयोग किया जाता है, आसानी से हमारे वर्ण बन जाते हैं और जो है कलात्मक है और एक प्रकार से सुंदर भी हम कह सकते हैं। तो देवनागरी लिपि सरल, कलात्मक व सुंदर वर्णों के प्रयोग के साथ बनी हुई है। इसमें व्यंजन संयोग के सरल नियम व जो वर्तनी की भूलों की भी संभावना कम हो जाती है। फिर है नियता। नियतता का मतलब होता है यहाँ पर हमारा, हम कह सकते हैं कि देवनागरी लिपि हमारी निश्चित है, बिल्कुल। देवनागरी लिपि एक प्रत्येक ध्वनि के लिए चिन्ह नियतित है, उनके चिन्ह जो है निश्चित किए गए हैं, जबकि रोमन लिपि में एक ध्वनि को लिखने के लिए कई विकल्प दिए गए हैं। यानी कि रोमन रोमन लिपि के अंतर्गत जो है एक ही ध्वनि को, को लिखने के लिए कई विकल्प दिए गए हैं, लेकिन देवनागरी लिपि में जो है निश्चित चिन्हों को के द्वारा जो है उनको लिखने के लिए एक ध्वनि के लिए एक ही वर्ण का प्रयोग किया गया है, इसलिए यह वर्तनी की गलतियाँ होती हैं। तो जो रोमन लिपि में जो अलग अलग कई विकल्प दिए गए हैं तो इसी पर उसी से जो है वर्तनिया की जो है गलतियाँ भी हो जाती है। देवनागरी लिपि में क ध्वनि को लिखने के लिए केवल एक वर्ण क, जबकि रोमन लिपि को लिखने के लिए जो है क के स्थान पर हम जो है सी का भी प्रयोग कर देते हैं और जो है के का भी प्रयोग कर देते हैं। कई बार क्या क के लिए क्यू का भी प्रयोग किया जाता है और क कई बार क के लिए सी एच का भी प्रयोग कर देते हैं, इसलिए वर्तनी अशुद्धिकरण की जो है संभावना अधिक हो जाती है। जैसे कि क क के लिए सी का प्रयोग हम करते हैं तो कैट हो जाएगा, क के लिए के का प्रयोग करेंगे तो किंग हो जाएगा और उस के I N G king हो जाएगा, और क के लिए क्यू का प्रयोग करके बनाएंगे कोई शब्द तो क्वीन बना सकते हैं। क के लिए सी एच का प्रयोग करके कोई शब्द बनाएंगे तो केमिस्ट्री हम लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से।
कह सकते हैं कि देवनागरी लिपि जो है नियतता समाई हुई है देवनागरी लिपि में, लेकिन और अन्य लिपियों की अपेक्षा। इन सभी कारणों से देवनागरी लिपि अधिक वैज्ञानिक है। ये हमने देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को समझ लिया है, क्योंकि यहाँ से भी कई बार प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इसके साथ ही कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर है, MCQ है, उनको भी हम साथ साथ देख लेते हैं, ताकि जो देवनागरी लिपि के विकास से संबंधित आप लोगों ने महत्वपूर्ण बिंदुओं को पढ़ा, वे प्रश्न उत्तरों के माध्यम से आपको जो है अच्छे से रिवीजन हो जाए और साथ ही आपको नए प्रश्न भी इनसे संबंधित देखने को मिलेंगे, जो कि परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। अर्थात परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम कर लेते हैं, देख लेते हैं, समझ लेते हैं। तो देख लेते हैं देवनागरी लिपि के विकास से संबंधित महत्वपूर्ण MCQs। तो MCQ इम्पोर्टेंट MCQ है भाई, तो शुरुआत कर लेते हैं MCQ नंबर एक। देवनागरी लिपि के विकास से संबंधित प्रश्न नंबर एक देखते हैं। सर, संसार में कोई सर्वांगपूर्ण अक्षर है तो देवनागरी के, यह कथन किस विद्वान का है? तो ये कथन किस विद्वान द्वारा कहा गया कि सर, संसार में कोई सर्वांगपूर्ण अक्षर है तो वो है देवनागरी के। तो देवनागरी के जो अक्षर है संसार के जो सर्वांग अक्ष, पूर्ण अक्षर माने हैं किस विद्वान के द्वारा? आंसर क्या हो जाएगा हमारा? सर आइज़क पिटमैन के द्वारा। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, नागरी लिपि से बढ़कर वैज्ञानिक लिपि पाई नहीं है। तो नागरी लिपि से बढ़कर वैज्ञानिक लिपि मैंने नहीं पाई, ये किसने कहा, किस विद्वान का कथन है? तो ये है आचार्य विनोबा भावे का। सर आइजमैन पिट का कथन हमने देख लिया कि सर्वांगपूर्ण अक्षर माने जाते हैं देवनागरी लिपि के। तो इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं। दो कथन हमने देख लिए दो अलग अलग विद्वानों के अनुसार, क्योंकि आपको पता है कथनों से संबंधित भी परीक्षाओं में प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। तो देवनागरी लिपि की लिपि जो है दुनिया की सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि है, ये किसने कहा? तो देवनागरी लिपि को दुनिया की सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि माना है आचार्य सॉरी भाई रा, पंडित राहुल सांकृत्यायन ने। राहुल सांकृत्यायन ने कहा है कि देवनागरी लिपि जो है दुनिया की सर्वाधिक लिपि, सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि है, ये कहा राहुल सांकृत्यायन जी ने। उसके बाद आचार्य विनोबा भावे और पिटमैन के भी कथन हमने देख चुके हैं। उसके बाद देख लेते हैं अगला कथन, संसार में यदि कोई सर्वांगपूर्ण अक्षर है तो देवनागरी लिपि के, ये किसने कहा? ये हमारा सही आंसर हो जाएगा पिटमैन। संसार में कोई सर्वांग पूर्ण अक्षर है तो देवनागरी लिपि के।
ये प्रश्न हम पढ़ चुके थे भाई पहले, ये दोबारा रिपीट हो गया। तो उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न। समस्त भारत के लिए एक भाषा और एक लिपि की नितांत आवश्यकता है। देवनागरी लिपि देश भर में प्रचलित और वैज्ञानिक है, इसलिए उसे देश भर की भाषाओं की लिपि के रूप में मान्यता मान्य किया जा सकता है। किसने कहा? तो ये कथन किसके द्वारा कहा गया? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा वी कृष्णा स्वामी अय्यर जी द्वारा। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न। नागरी अंकों का विकास हुआ है, तो नागरी अंकों का विकास किससे हुआ ये आपको पता ही है। तो ब्राह्मी लिपि से नागरी अंकों का विकास हुआ। और ब्राह्मी लिपि के भी किस शाखा से? उत्तरी शाखा से। कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि किस शाखा से नागरी लिपि का विकास हुआ, ब्राह्मी लिपि की किस शाखा से? उत्तरी शाखा से। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न संख्या हमारी सात। ब्राह्मी अंकों के प्राचीनतम नमूने हमें कहाँ मिलते हैं? तो ब्राह्मी अंकों के जो प्राचीनतम नमूने हमें जो है पाँच सौ ईस्वी पूर्व पूर्व के अशोक के शिलालेख में मिलते हैं। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छियालीस। देवनागरी लिपि का मानकीकरण किसने किया? देवनागरी लिपि का मानकीकरण, देवनागरी लिपि के मानकीकरण से भी संबंधित एक हमारा टॉपिक बनता है, उसके भी महत्वपूर्ण बिंदु हम जो है कर लेंगे। तो ये हमारा जो मानकीकरण से संबंधित जो हमारा महत्वपूर्ण बिंदु है वो हमारा रह गया था, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी भाई। फिर कभी क्लास में जो है देवनागरी लिपि के मानकीकरण को भी हम अच्छे से समझेंगे। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा केंद्रीय हिंदी निषेधालय भारत सरकार ने नागरी प्रचारणी सभा ने जो है देवनागरी लिपि का मानकीकरण किया। उसके बाद देख लेते हैं देवनागरी लिपि का मानकीकरण कब हुआ? तो देवनागरी लिपि का मानकीकरण उन्नीस सौ छियासठ में किया गया। उसके बाद देख लेते हैं हिंदी वर्णमाला में घोष वर्णों की संख्या कितनी है? तो हिंदी वर्णमाला के अंतर्गत घोष वर्णों की संख्या इकतीस मानी जाती है। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या हमारी ग्यारह। देवनागरी लिपि कि, में कितने अघोष वर्ण है? घोष वर्णों की संख्या तो हमारी इकतीस है और जो है अघोष वर्णों की संख्या हमारी कितनी मानी जाती है वो है हमारी तेरह। उसके बाद जिस शब्द की अंतिम ध्वनि व्यंजन होती है उसे क्या कहते हैं? जिस शब्द की जो अंतिम ध्वनि व्यंजन होती है उसे कहा जाता है बुद्धा अक्षर। और जिस शब्द की जो है अंतिम ध्वनि स्वर होती है उसे कहा जाता है मुक्ताक्षर। तो अगला प्रश्न हमारा यही है, मुक्ताक्षर किसे कहते हैं? जिस शब्द की अंतिम ध्वनि स्वर होती है और जिस शब्द की अंतिम ध्वनि व्यंजन होती है उसे कहा जाता है बुद्धा अक्षर। ये आपको ध्यान रखना है दोनों।
प्रश्नों को। तो उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या हमारी चौदह, नासिक्य व्यंजनों का अन्य नाम भी बताइए। तो नासिक्य व्यंजन जो हमारे होते हैं उनको हम पंचमाक्षर नाम से भी जानते हैं। भारत में लिपि की प्राचीनता का सबसे पुष्ट प्रमाण हमें कहाँ मिलता है? भारत में लिपि की प्राचीनता का सबसे पुष्ट प्रमाण हमें जो है सिंधु घाटी की सभ्यता के अंतर्गत देखने को मिलता है। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छः, भारतीयों ने सामी लिपि के आधार पर 500 ईस्वी पूर्व के लगभग ब्राह्मी लिपि बनाई, तो यह कथन निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? जो ये कथन कहा है तो वुलर जी द्वारा कहा गया है कि भारतीयों ने सामी लिपि के आधार पर 500 ईस्वी पूर्व के लगभग ब्राह्मी लिपि बनाई। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न संख्या सत्रह, बिहार में देवनागरी लिपि प्रचलित करने का श्रेय निम्नलिखित में से किसको जाता है? तो बिहार के अंतर्गत देवनागरी लिपि प्रचलित करने का श्रेय निम्नलिखित में से जो है भूदेव मुखोपाध्याय जी को जाता है। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या अठारह, देवनगर पत्र का संपादक कौन किसने किया? तो देवनगर पत्र का जो संपादक रहे वे कौन थे? तो सही आंसर हो जाएगा जस्टिस शारदा चरण मित्र। एक आदर्श लिपि का सबसे बड़ा दोष बताइए। तो एक आदर्श लिपि का सबसे बड़ा दोष होता है एक ही संकेत से अनेक ध्वनियों की अभिव्यक्ति, वो ए, एक ध्वनि के लिए एक अधिक संकेतों का प्रयोग होना। ये हमारा जो है एक जो हमारी एक आदर्श लिपि का सबसे बड़ा दोष माना जाता है। वर्णों की संख्या पचास से कम होना ये कोई दोष नहीं है। आशु लेखन, टंकन और मुद्रण में कठिनाई, और उसके बाद स्वर व मात्राओं के प्रयोग में लेखन सौकर्य का अभाव। उसके बाद देख लेते हैं आगे अगला प्रश्न हमारा, देवनागरी लिपि में सुधारों का आरंभिक प्रयत्न किसने किया? तो देवनागरी लिपि में सुधारों का आरंभिक प्रयोग जो है प्रयत्न जो है किसने किया? महादेव गोविंद रानाडे ने। उसके बाद नागरी लिपि सुधार समिति के संयोजक कौन थे? तो नागरी लिपि सुधार समिति के संयोजक निम्नलिखित में से किसके किसको बनाया गया? तो ये बनाया काका कालेलकर को। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, नागरी प्रचारणी सभा का मूल उद्देश्य क्या था? तो नागरी प्रचारणी सभा का मूल उद्देश्य निम्नलिखित में से हिंदी भाषा और नागरी लिपि का प्रचार करना था। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश सरकार ने देवनागरी लिपि सुधार समिति का गठन कब किया? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने देवनागरी लिपि सुधार समिति का गठन जो है उन्नीस में किया। उसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार की देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन बने? तो नरेंद्र आचार्य नरेंद्र देव जो हैं उत्तर प्रदेश सुधार समिति के जो हैं लिपि सुधार समिति के जो मुख्य अध्यक्ष के रूप में इन्होंने काम किया था। और सुधार समिति के उत्तर प्रदेश सरकार की देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष बने थे और उन्नीस सौ सैंतालीस के अंतर्गत यह सुधार समिति का गठन किया गया। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, ध्वनि के अनुरूप संकेतों की दृष्टि से सर्वाधिक लिपि, ध्वनि के अनुरूप संकेतों की दृष्टि से सर्वाधिक लिपि मानी जाती है देवनागरी लिपि। उसके बाद देख लेते हैं देवनागरी लिपि के विराम चिन्हों किसके किससे ग्रहण किए गए? तो देवनागरी लिपि के अंतर्गत जो विराम चिन्ह है वे हमें कहाँ से मिलते हैं? वे हमें रोमन चिन्हों से हमने ग्रहण किए। बढ़ते हैं आगे, विभिन्न प्राचीन भारतीय लिपि का उल्लेख करा करने व बौद्ध ग्रंथ है। एक मिनट भाई, ये थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक है भाई, वाला आएगा यहाँ पर, करने वाला बौद्ध ग्रंथ है। तो प्र, प्र, विभिन्न प्राचीन लिपियों का उल्लेख कर, करने वाला बौद्ध ग्रंथ निम्नलिखित में से कौन सा माना जाता है? वो माना जाता है ललित विस्तार। ललित विस्तार के अंतर्गत विभिन्न प्राचीन भारतीय लिपि का उल्लेख किया गया। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या 28, निम्नलिखित में से कौन सी लिपि प्राचीन भारत की दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है? वो आपको बताई है। खरोष्टी जो है दाई से लेकर दाई ओर से लेकर बाई ओर लिखी जाती है, लेकिन हमारी जो देवनागरी लिपि है वो है बाई ओर से जो है दाई ओर लिखी जाती है। इस प्रकार से हम लिखते हैं, लेकिन खरोष्टी को इस प्रकार से लिखा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लेते हैं आगे, खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई? तो खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति जो है निम्नलिखित में से एमराइक से मानी जाती है। उसके बाद ब्राह्मी लिपि को किसने डिफाइन किया? तो हमारी ब्राह्मी जो जिससे देवनागरी लिपि का विकास हुआ था, इस लिपि को ब्राह्मी लिपि को डिफाइन करने वाले विद्वान निम्नलिखित में से जो है प्री, प्री, प्रिंसेप रहे रहे। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या इकतीस, देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? स्वरों के ह्रस्व व दीर्घ भेद जैसी वैज्ञानिकता अन्य लिपि में नहीं है। तो इनमें से हमें असत्य कथन बताना है, तो हमारा ये कथन हो जाएगा बिल्कुल सत्य। जिस प्रकार से देवनागरी लिपि में स्वरों को ह्रस्व व दीर्घ में विभाजित किया गया और अन्य लिपि में हमें देखने को नहीं मिलता। जैसे कि हम रोमन लिपि की ही बात करें तो उसमें ह्रस्व स्वर यानी कि छोटे लघु स्वर और जो है बड़े स्वर दीर्घ स्वर हमें देखने को नहीं मिलते, सभी स्वर एक जैसे हैं। इसमें जो है अल्प प्राण और महाप्राण ध्वनियों के लिए एक लिपि चिन्ह है। तो इसमें जो अल्प प्राण और महाप्राण ध्वनियों के लिपि लिए एक लिपि चिन्ह है, ये हो जाएगा हमारा असत्य, क्योंकि ऐसा नहीं है। अल्प प्राण हमारे देवनागरी लिपि के अंतर्गत अलग है और महाप्राणों की संख्या अलग है। अलग अलग ध्वनि चिन्हों का इस अल्पप्राण और महाप्राणों में प्रयोग किया गया है। उसके बाद देवनागरी लिपि में सभी भारतीय भाषाओं को व्यक्त करने की अक्षमता है, बिल्कुल सही है। इसमें वही पढ़ा जाता है जो लिखा जाता है। ये जो है इनकी देवनागरी लिपि संबंधी विशेषता भी बिल्कुल सही है। बारह खड़ी किसे कहते हैं? तो बारह खड़ी आपको पता ही है। तो बारह खड़ी किसे कहा जाता है? सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इनमें से व्यंजन के साथ स्वरों की मात्रा, अनुस्वार और विसर्ग को मिलाकर लगाना ही जो है बारह खड़ी कहा जाता है। जैसे कि क के साथ क, का, फिर की लिखेंगे, फिर इस प्रकार से की लिखेंगे, इस प्रकार से को लिखेंगे, इस प्रकार से को लिखेंगे। इन व्यंजनों के साथ ही जो है स्वरों को की मात्राओं को मिलाकर लिखा जा लिखा जाना ही बारह खड़ी कहलाता है। उसके बाद देख लेते हैं अंत्यस्थ व्यंजन की संख्या क्या है। तो अंतस्थ व्यंजन की जो संख्या होती है वो हमारी चार होती है। उसके बाद यह र ल आप सभी को पता है, कई बार हम पढ़ चुके हैं। यह र ल और व, ये हमारी चार अंतस्थ व्यंजनों की संख्या है। उसके बाद अगला प्रश्न हम देख लेते हैं भाई, प्रश्न संख्या थर्टी फोर, चौंतीस, तो देख लेते हैं एक सेकंड। निम्नलिखित में से किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की है? तो किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि की लागू करने की वकालत की थी? ये आपको आंसर मिल जाएगा, हो, हो जाएगा आपके लिए अब्दुल सॉरी भाई अब्दुल कलाम आज़ाद। तो अब्दुल कलाम आज़ाद ने जो है हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि को लागू करने की वकालत की थी। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या हमारी थर्टी फाइव, थर्टी फाइव प्रश्न संख्या को जब हम देखते हैं तो नागरी प्रचारणी भाषा लिपि ने लिपि समिति का अध्यक्ष गठन कब किया? तो नागरी प्रचारणी सभा काशी ने जो है लिपि समिति का गठन निम्नलिखित में से जो है 1945 ईस्वी में किया। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, नागरी प्रचारणी सभा के सभापति कौन थे? तो नागरी प्रचारणी सभा के प्रथम सभापति पूछा हुआ है, तो प्रथम सभापति के रूप में काम किया था बाबू राधा कृष्ण दास ने। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या थर्टी सेवन, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में हिंदी साहित्य सम्मेलन के इंदौर अधिवेशन में महात्मा गांधी के सभापतित्व में निम्नलिखित में से किसका गठन किया गया? इसका आंसर हो जाएगा हमारा नागरी लिपि सुधार समिति का। उसके बाद देख लेते हैं भारतीय भाषाओं के लिए देवनागरी के स्थान पर रोमन लिपि का प्रस्ताव निम्नलिखित में से किस विद्वान ने किया? भारतीय भाषाओं के लिए देवनागरी लिपि, भारतीय भाषाओं के लिए देवनागरी लिपि के स्थान पर रोमन लिपि का प्रस्ताव निम्नलिखित में से जो है सुनीति कुमार चटर्जी ने किया। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या उनतालीस, निम्नलिखित में से किसने ए के आधार पर स्वरों का लेखन ए, आ, ओ, ओ इस प्रकार से करने का सुझाव दिया है? तो ये हमने हमने पढ़ाई था काका कालेलकर ने, सॉरी भाई, इस प्रकार इस प्रकार के स्वरों का सुझाव भाई महाराष्ट्र के सारव सावरकर बंधुओं ने किया था। और जो काका कालेलकर ने जो है ए के जो स्वरों के ऊपर जो है मात्राएं लगाने का सुझाव दिया था। उसके बाद देख लेते हैं सावरकर बंधुओं सावरकर बंधुओं की बारह खड़ी का प्रयोग किस समाचार पत्र में होता था? तो ये होता था हरिजन सेवक के अंतर्गत। एक लिपि विस्तार समिति का संस्थापक कौन माना जाता है? एक लिपि विस्तार समिति का जो संस्थापक माना जाता है वो रहे हैं शारदा चरण मित्र। नागरी प्रचारणी लिपि का प्रकाशन वर्ष बताइए। तो नागरी लिपि का जो प्रकाशन वर्ष रहा है वो नागरी लिपि प्रचार का जो प्रकाशन वर्ष रहा है भाई नागरी प्रचारणी पत्रिका का, तो वो माना जाता है उन अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। नागरी प्रचारणी पत्रिका का प्रकाशन हुआ था अठारह सौ तिरानवे। और, और समिति का गठन किया गया था भाई अठारह सौ छियानवे में। ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है। नागरी प्रचारणी जो सभा रही समिति का गठन किया अठारह सौ छियानवे और पत्रिका का प्रकाशन हुआ अठारह सौ तिरानवे। उसके बाद देख लेते हैं सेवा ग्राम लिपि का संबंध किससे है? तो सेवा ग्राम लिपि का संबंध निम्नलिखित में से जो है महात्मा गांधी से है। उसके बाद लोक नागरी लिपि निम्नलिखित में से किसकी है? तो लोक नागरी लिपि निम्नलिखित में से किस विद्वान द्वारा की मानी जाती है? वो है आचार्य विनोबा भावे की। उत्तर सरकार ने देवनागरी लिपि सुधार समिति का गठन कब किया? ये हमने पढ़ ही लिया था उन्नीस सौ सैंतालीस में। और नरेंद्र देव इसके जो है अध्यक्ष के रूप में इन्होंने काम किया था। प्रथम अध्यक्ष रहे नरेंद्र देव। इस प्रकार से हमने जो है आज की क्लास के अंतर्गत संपूर्ण देवनागरी लिपि से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु और जो है देवनागरी लिपि के विकास से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर MCQ आज की क्लास के अंतर्गत हमने कर ही लिए है। हर रोज़ हम हिंदी विषय से संबंधित अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते हुए अधिक से अधिक महत्वपूर्ण बिंदुओं को करते हुए अपनी तैयारी को परीक्षा तक इसी तरह आगे बढ़ाते रहेंगे। वीडियोस पसंद आई तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे।
पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। और एक बार फिर से मैं आपको कहना चाहूँगी, प्लीज़ वीडियो लगती है आपको परीक्षा के लिए, आपके लिए ये मददगार साबित होगी, मददगार रहेगी। इन्हीं पॉइंटों में से आपके से जो है प्रश्न भी पूछे जाएंगे, तो आप जो है वीडियोस को लाइक अवश्य किया करो और साथ ही जो है बाद में एक कमेंट भी किया करो, ताकि मुझे ये पता चल जाए आपको जो है क्लासेस कैसी लग रही है। और किसी और प्रकार से भी आप क्लास चाहते हो, जिस भी टॉपिक पर आप क्लास चाहते हो, आप चाहते हो कि इस टॉपिक पर मैं, मैं हमारे लिए mcqs लेके आओ या महत्वपूर्ण बिंदु लेके आओ, मैं ज़रूर कोशिश करूँगी अधिक से अधिक आप लोगों के सुझाव के अनुसार क्लास लाने की। तो एक बार फिर से कहना चाहूँगी कि वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।